ओम श्री परमात्मने नमः। अथर्ववेदीय देव्युपनिषद्। देवी की ब्रह्म स्वरूपता, देवताओं द्वारा देवी की स्तुति, देवी महिमा और इसके पाठ का फल। सभी देवता देवी के समीप जाकर प्रार्थना करने लगे, महादेवी तुम कौन हो? उन्होंने कहा, मैं ब्रह्म स्वरूपा हूँ। मुझसे प्रकृति पुरुषात्मक कारण रूप और कार्य रूप जगत उत्पन्न हुआ है। मैं आनंद और अनानंद रूपा हूँ। मैं विज्ञान और अविज्ञान रूपा हूँ। अवश्य जानने योग्य ब्रह्म और अब्रह्म भी मैं ही हूँ। पंचीकृत और अपंचीकृत महाभूत भी मैं ही हूँ। यह सारा दृश्य जगत मैं ही हूँ। वेद और अवेद मैं हूँ। विद्या और अविद्या भी मैं हूँ। अजज और अनजा, प्रकृति और उससे भिन्न भी मैं हूँ। नीचे ऊपर अगल बगल भी मैं ही हूँ। मैं रुद्रों और वसुओं के रूप में संचार करती हूँ। मैं आदित्यों और विश्वदेवों के रूपों में फिर फिरा करती हूँ। मैं मित्र और वरुण दोनों का, इंद्र एवं अग्नि का और दोनों अश्विनी कुमारों का भरण पोषण करती हूँ। मैं सोम, त्वष्टा, पूषा और भग को धारण करती हूँ। त्रैलोक को आक्रांत करने के लिए विस्तीर्ण पादक्षेप करने वाले विष्णु, ब्रह्मदेव और प्रजापति को मैं ही धारण करती हूँ। देवों को हवि पहुँचाने वाले और सावधानी से सोम रस निकालने वाले यजमान के लिए हवि द्रव्यों से युक्त धन को धारण करती हूँ। मैं संपूर्ण जगत की ईश्वरी उपासकों को धन देने वाली ज्ञानवती और यज्ञ होम यजन करने योग्य देवों में मुख्य हूँ। मैं ही इस जगत के पिता रूप आकाश को सर्वाधिष्ठान स्वरूप परमात्मा के ऊपर उत्पन्न करती हूँ। मेरा स्थान आत्मस्वरूप को धारण करने वाली बुद्धिवृत्ति में है। जो इस प्रकार जानता है वह दैवी संपत्ति लाभ करता है। तब उन देवों ने कहा, देवी को नमस्कार है। बड़े बड़ों को अपने अपने कर्तव्य में प्रवृत्त करने वाली कल्याणकर्त्री महादेवी को सदा नमस्कार है। गुण साम अवस्था रूपिणी मंगलमयी देवी को नमस्कार है। नियम युक्त होकर हम उन्हें प्रणाम करते हैं। उन अग्नि के से वर्ण वाली, ज्ञान से जगमगाने वाली दीप्तिमती, कर्म फल प्राप्ति हेतु सेवन की जाने वाली दुर्गा देवी की हम शरण में हैं।
असुरों का नाश करने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है। प्राण रूप देवों ने जिस प्रकाशमान वैखरी वाणी को उत्पन्न किया, उसको अनेक प्रकार के प्राणी बोलते हैं। वे कामधेनु तुल्य आनंददायक और अन्न तथा बल देने वाली वाग रूपिणी भगवती उत्तम स्तुति से संतुष्ट होकर हमारे समीप आए। काल का भी नाश करने वाली वेदों द्वारा स्तुत विष्णु शक्ति, स्कंद माता, शिव शक्ति, सरस्वती, ब्रह्म शक्ति, देव माता अदिति और दक्ष कन्या सती, पापनाशिनी एवं कल्याणकारिणी भगवती को हम प्रणाम करते हैं। हम महालक्ष्मी को जानते हैं और उन सर्वशक्ति रूपिणी का ही ध्यान करते हैं। वे देवी हमें उस विषय में ज्ञान ध्यान में प्रवृत्त करें। हे दक्ष, आपकी जो कन्या अदिति हैं, वे प्रसूता हुई और उन्हें स्तुत्यहर और मृत्यु रहित देवता उत्पन्न हुए। काम क योनि ए कमला ई वज्रपाणि इंद्र ल गुहा हिम ह स वर्ण मातरिश्वा वायु क अभ्र ह इंद्र ल पुनः गुहा ह्रीम सह क ल वर्ण और माया ह्रीम। यह सर्वात्मिका जगन माता की मूल विद्या है और यह ब्रह्म रूपिणी है। शिव शक्ति भेद रूपा ब्रह्म विष्णु शिवात्मिका सरस्वती लक्ष्मी गौरी रूपा अशुद्ध मिश्र शुद्धोपासनात्मिका समरसभूत शिव शक्त्यात्मक ब्रह्म स्वरूपा निर्विकल्प ज्ञान देने वाली सर्वतत्विका महात्रिपुरा सुंदरी। यही इस मंत्र का भावार्थ है। यह मंत्र सब मंत्रों का मुकुटमणि है और मंत्र शास्त्रों में पंचदशिकादि श्री विद्या के नाम से प्रसिद्ध हैं। इसके छह प्रकार के अर्थ अर्थात भावार्थ, वाच्यार्थ, संप्रदायार्थ, कौलिकार्थ, रहस्यार्थ और त्वार्थ नित्या शोणसिकार्णव ग्रंथ में बताए गए हैं। इसी प्रकार वरी वरीवस्या रहस्य आदि ग्रंथों में इसके और भी अनेक अर्थ दर्शाए हैं। श्रुति में भी ये मंत्र इस प्रकार से अर्थात क्वचित स्वरूपोच्चार, क्वचित लक्षणा और लक्षित लक्षणा से कई वर्ण के पृथक पृथक अव्यय दर्शाकार जानबूझकर विशृंखल रूप से कहे गए हैं। इससे यह मालूम होगा कि ये मंत्र कितने गोपनीय और महत्वपूर्ण हैं।
ये परमात्मा की शक्ति है। ये विश्व मोहिनी है, पास, अंकुश, धनुष और बाण धारण करने वाली है। ये श्री महाविद्या है। जो इस प्रकार जानता है वह शोक को पार कर जाता है। भगवती तुम्हें नमस्कार है। माता सब प्रकार से हमारी रक्षा करो। मंत्र दृष्टा ऋषि कहते हैं, वही ये अष्ट वसु है, वही ये एकादश रुद्र है, वही ये द्वादश आदित्य है, वही ये सोमपान करने वाले और ना करने वाले विश्वदेव हैं, वही ये यातुधान एक प्रकार के राक्षस, असुर, राक्षस, पिशाच, यक्ष और सिद्ध हैं। वही ये सत्व रजतम हैं, वही ये ब्रह्मा विष्णु रुद्र रूपिणी हैं, वही ये प्रजापति इंद्र मनु हैं और वही ये ग्रह नक्षत्र और तारे हैं। वही कला काष्ठ आदि काल रूपिणी हैं, पाप का नाश करने वाली, भोग मोक्ष देने वाली, अंत रहित विजयाधिष्ठात्री, निर्दोष शरण लेने योग्य, कल्याणदात्री और मंगल रूपिणी उन देवी को हम सदा प्रणाम करते हैं। वियत आकाश ह तथा ई कार से युक्त वीतिहोत्र अग्नि र सहित अर्धचंद्र से अलंकृत जो देवी का बीज ह्रीं है, वह सब मनोरथों को पूर्ण करने वाला है। इस एकाक्षर ब्रह्म का ऐसे यति ध्यान करते हैं जिनका चित्त शुद्ध है, जो निरतिशयानंद पूर्ण है और जो ज्ञान के सागर हैं। यह मंत्र देवी प्रणव माना जाता है। ओमकार के समान ही यह प्रणव भी व्यापक अर्थ से भरा है। संक्षेप में इसका अर्थ इच्छा, ज्ञान, क्रियाधार, अद्वैत, अखंड, सच्चिदानंद, समरसीभूत शिव शक्ति स्फुरण है। वाणी एम माया ह्रीं ब्रह्मसूत काम क्लीम। इसके आगे वक्त्र अर्थात आकार से युक्त छठा व्यंजन चा, अवाम श्रोत्र दक्षिण का उ और बिंदु अर्थात अनुस्वर से युक्त शूर मुम नारायण अर्थात आ से युक्त टकरा से तीसरा वर्ण डा अधर अर्थात ए से युक्त वायु ए और विच्चय। यह नवार्ण मंत्र उपासकों को आनंद और ब्रह्म सायुज्य देने वाला है। इस मंत्र का अर्थ है, हे चित्त स्वरूपिणी महासरस्वती, हे सद्रूपिणी महालक्ष्मी, हे आनंद रूपिणी महाकाली, ब्रह्म विद्या पाने के लिए हम सब समय तुम्हारा ध्यान करते हैं। हे महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती स्वरूपिणी चंडिके, तुम्हें नमस्कार है। अविद्या रूप रज्जु की दृढ़ ग्रंथि को खोलकर मुझे मुक्त करो। जो हृदय रूप कमल के मध्य में रहती हैं, प्रातःकालीन सूर्य के समान जिनकी प्रभा है, जो पाश और अंकुश धारण किए रहती हैं, जिनका मनोहर रूप है, जिनके हाथ वरद और अभय मुद्राओं से युक्त हैं, जिनके तीन नेत्र हैं, जो लाल वस्त्र पहने रहती हैं और भक्तों के मनोरथ को पूर्ण करती हैं, उन देवी को मैं भजता हूँ। महाभय का नाश करने वाली, महासंकट को शांत करने वाली और महान करुणा की साक्षात मूर्ति तुम महादेवी को मैं नमस्कार करता हूँ। जिनका स्वरूप ब्रह्मादिक भी नहीं जानते, इसलिए जिन्हें अज्ञा कहते हैं, जिनका अंत नहीं मिलता, इसलिए जिन्हें अनंता कहते हैं, जिनका स्वरूप देख नहीं पड़ता, इसलिए जिन्हें अलक्ष्या कहते हैं, जिनका नाम समझ में नहीं आता, इसलिए जिन्हें अजा कहते हैं, जो अकेली ही सर्वत्र हैं, इसलिए जिन्हें एका कहते हैं, जो अकेली ही विश्व रूप में सजी हुई हैं, इसलिए जिन्हें नैका कहते हैं, वे इसलिए अज्ञा, अनंता, अजा, एका और नैका कहती हैं। सब मंत्रों में मात्र का मूलाक्षर रूप से रहने वाली, शब्दों में अर्थ रूप से रहने वाली, ज्ञानों में चिन्मय यातीत, शून्यों में शून्य साक्षिणी तथा जिनसे और कुछ भी श्रेष्ठ नहीं है, वे दुर्गा नाम से प्रसिद्ध हैं। उन दुर्विज्ञा, दुराचार नाशिनी और संसार सागर से तारने वाली दुर्गा देवी को संसार से डरा हुआ मैं नमस्कार करता हूँ। इस अथर्व शीर्ष का जो अध्ययन करता है, उसे पाँचों अथर्व शीर्षों के जप का फल प्राप्त होता है। इस अथर्व शीर्ष को न जानकर जो प्रतिमा स्थापन करता है, वह सैकड़ों लाख जप करके भी अर्चा सिद्धि नहीं प्राप्त करता। 108 बार जप इत्यादि इसकी पुरश्चरण विधि है। जो इसका दस बार पाठ करता है, वह उसी क्षण पापों से मुक्त हो जाता है और महादेवी के प्रसाद से बड़े दुस्तर संकटों को पार कर जाता है। इसका सायंकाल में अध्ययन करने वाला दिन में किए हुए पापों का नाश करता है। प्रातः काल में अध्ययन करने वाला रात्रि में किए हुए पापों का नाश करता है। दोनों समय अध्ययन करने वाला पहले का पापी भी निष्पाप होता है। मध्य रात्रि में तुरीय संध्या के समय जप करने से वाक सिद्धि प्राप्त होती है। नई प्रतिमा पर जप करने से देवता का सानिध्य प्राप्त होता है।
भौमाश्वनी अमृत सिद्धि योग में महादेवी की सन्निधि में जप करने से महामृत्यु से तर जाता है। जो इस प्रकार जानता है वह महामृत्यु से तर जाता है। इस प्रकार यह अविद्यानाशिनी ब्रह्म विद्या है। अथर्ववेदीय देव्युपनिषद समाप्त। यह सब ब्रह्म ही है। ब्रह्म से ही जगत उत्पन्न होता है, ब्रह्म में ही विलीन होता है और ब्रह्म में ही चेष्टा करता है। शांत संयत होकर ब्रह्म की उपासना करनी चाहिए। पुरुष कर्ममय है और इस लोक में जैसा कुछ कर्म करता है, मरने के बाद परलोक में वह वैसा ही होता है। इसलिए सत्य कर्म का अनुष्ठान करना चाहिए। ओम शांति शांति शांति।